हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सचिन रावल और आज का मेरा टॉपिक है how to find job in Europe. तो आइए शुरू करते हैं। अगर आपको मेरे बारे में ज़्यादा जानना है तो आप मेरे वेबसाइट की भी विजिट कर सकते हैं। देखिए, यूरोप के अंदर जॉब फाइंड आउट करने के मैं आपको इजी और सिंपल पॉइंट आपको बताऊंगा। अगर आप ये पॉइंट फॉलो करोगे तो आपको इजीली यूरोप के अंदर जॉब मिल जाएगी। तो सबसे पहला पॉइंट है लैंग्वेज। आप यूरोप में, यूरोप कॉन्टिनेंट के अंदर जिस भी कंट्री में आते हो तो उसका एक प्राइमरी लैंग्वेज होता है। जैसा जर्मनी के अंदर जर्मन है, इटली के अंदर इटालियन है और बाकी कंट्री के अंदर बाकी लैंग्वेज है। तो आपको क्या करना है, उसकी जो प्राइमरी लैंग्वेज है उसको आप सीखे, समझिए और बोलने का ट्राई करिए। मैक्सिमम आपको ten percent twenty percent communication करना प्राइमरी लैंग्वेज में, लोकल लैंग्वेज में आना ही चाहिए। इससे आपका काम बहुत ही इजी हो जाएगा। सेकेंडरी लैंग्वेज होता है इंग्लिश हर एक कंट्री में। तो क्या होता है कि आप इंग्लिश के ऊपर भी फोकस करें और प्राइमरी लैंग्वेज पे भी फोकस करें, पर आपको प्राइमरी लैंग्वेज 20% तो आना ही चाहिए, जिससे आपका काम बहुत ही इजी हो जाएगा। तो हमारा पहला पॉइंट था कि आप लैंग्वेज पर फोकस करें। दूसरा ये पॉइंट है कि आप अपनी कैपेबिलिटी को पहचानो। देखिए, हर काम आपके लिए नहीं बना है और आप हर काम के लिए नहीं बने हो। तो आपको एक बार जज करना है अपने आप को कि आप कौन से काम के लिए एलिजिबल हो और आप कौन सा काम कर सकते हैं। देखिए, बहुत सारे लोग हैवी वर्क नहीं कर सकते, बहुत सारे लोग हैवी वर्क कर सकते हैं, बहुत सारे लोग टेक्निकल वर्क नहीं कर पाते, बहुत सारे लोग टेक्निकल वर्क करते हैं, बहुत सारे कंप्यूटर वर्क कर पाते हैं, बहुत सारे लोग कंप्यूटर वर्क कर नहीं पाते हैं। तो आप अपनी कैपेबिलिटी पहचानो कि आप किस काम को कर सकते हो बहुत ही इजीली, जिसमें आपको भी इंटरेस्ट हो और आप उससे अच्छे से कर सको। तो हमारा दूसरा पॉइंट ये था कि आप अपनी कैपेबिलिटी को पहचानो। हमारा तीसरा पॉइंट है Location. देखिए, यूरोप के अंदर बहुत सारी ऐसी Location है जहां पर आपको जॉब मिलना बहुत ही इजी है और ऐसी भी Location है जहां पर जॉब मिलना बहुत ही मुश्किल है। तो आपको क्या करना है, आप जिस भी Location पर हो आप पूरे Location का एक बार अच्छी से ग्राउंड रिपोर्ट बनाइए। हर एक जगह पे आप जाके उसको समझो, सोचो और उसको डिस्कशन करो कि इस Location पे क्या जॉब अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है, इसका इकोनॉमी कैसे ग्रो कर रहा है, ये Location है किस चीज के लिए फेमस है, यहाँ पर क्या ऐसी चीजें हैं जिससे हम एक इनकम का जो जरिया हमारा बना सकते हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आपको Location को अच्छे से समझना है। ए से लेके जेड तक Location का पूरा व्यू मैप आपके माइंड में सेट कर लेना है कि यहाँ पर कौन सी कंपनियाँ है, इंडस्ट्री के कौन सी है, टूरिज्म ज़्यादा है कि नहीं है, किस टाइप का Location है, वो पूरा आपको समझ लेना है। अगर आप मेट्रोपॉलिटन एरिया में जाते हो तो वहाँ पर आपको सभी टाइप की अपॉर्चुनिटी आपको इक्वली मिल जाएगी। लेकिन आप ऐसे एरिया में जाते हो कि जहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटी कम है तो वहाँ पर आपको जाके पूरा रिसर्च करना पड़ेगा कि इस एरिया के अंदर क्या अवेलेबल है जो आपको एक अच्छा इनकम प्रदान कर सके। तो आपको क्या करना है, हमारा तीसरा पॉइंट है कि आपको Location को समझना है कि Location की रिक्वायरमेंट क्या है और Location इनकम कैसे जनरेट कर रहा है। तो ये हमारा तीसरा पॉइंट था कि Location. अभी हमारा चौथा पॉइंट है ऑब्जर्वेशन। देखिए, आप Location को तो समझ गए, लैंग्वेज भी समझ गए, आप अपनी कैपेबिलिटी भी आपने एक बार जज कर लिए, लेकिन अभी आपको ऑब्जर्वेशन करना है। आप ऑब्जर्वेशन कैसे करोगे कि आप कहीं पर भी जा रहे हो, किसी के साथ बात कर रहे हो, कोई मिल रहा है, तो आप उसके पॉइंट व्यू को निकाले जहाँ पर जॉब की बात हो रही हो। अगर आपने कहीं पर बैनर देखा हो, कोई जगह पे पोस्ट देखा हो, ऑनलाइन में देखा हो, Facebook में, Instagram में, कोई भी जगह पे आपने जॉब का एडवर्टाइजमेंट पोस्ट देखा हो, या आपको ऐसा लग रहा हो कि यहाँ पर जॉब मिलने की पॉसिबिलिटी है, तो आप उसको तुरंत ही नोट डाउन करें। नोट डाउन करने के बाद आप उसके ऊपर सर्च रिसर्च करें और वहाँ पे how to apply, आप कहाँ पर कैसे अप्लाई कर सकते हैं उसके बारे में सोचे, उसके कांटेक्ट कैसे कर सकते हैं उसके बारे में सोच के आप वहाँ पर अपना एप्लीकेशन डाल दें। देखिए, ऑब्जर्वेशन एक ऐसी चीज़ है, अगर आपको ऑब्जर्वेशन अच्छे से करना आता है तो आपको जॉब मिलना बहुत ही ईजी हो जाएगा, क्योंकि आपको आइडिया आ जाएगा कि किस टाइप की रिक्वायरमेंट है और कैसे यहाँ पर जॉब मिल रही है। जैसे मैं आपको बता दूं कि जर्मनी में एडोके करके कंपनी है, फिर बहुत सारी ऐसी कंपनी है जहां पर आप अपना सीवी भी दे देते हो ना, तो आपको एक दो वीक के अंदर जॉब इजीली मिल जाती है। तो आपको एक ऑब्जर्वेशन अपना सही करना है कि आपको जॉब ढूंढने में आपको किस टाइप की मदद मिल सकती है आपके ऑब्जर्वेशन से। आप इंटरनेट पे सर्च करें, सोशल मीडिया पे सर्च करें, इधर इधर आप कहीं घूम रहे हो तो वहां पर देखें, रोड पे जा रहे हो या ट्रांसपोर्टेशन में जा रहे हो तो वहां पर देखें कि कोई जॉब अपॉर्चुनिटी मिल रही है, कोई जगह पे बैनर है, कोई जगह पे एडवर्टाइजमेंट हो रही है। सब जगह पे आप ऑब्जर्वेशन अपना बनाए रखें, तभी आपको एक अच्छी सी अपॉर्चुनिटी ग्रैब करने में आपको बहुत ही हेल्प मिल जाएगी। तो ये हमारा था चौथा पॉइंट कि आपके पास एक ऑब्जर्वेशन होना चाहिए। हमारा पांचवा पॉइंट है Motivation. देखिए, ये Motivation एक ऐसी चीज है, अगर देखिए आप डीमोटिवेटेड हो जाओगे तो आपको जॉब मिलने में बहुत ही मुश्किल हो जाएगी। देखिए, Europe एक ऐसी कंट्रियां है यूरोप एक ऐसा कॉन्टिनेंट है और उसके अंदर ऐसी कंट्रियाँ है जहाँ पर आपको पहले रुलाएगी, फिर बाद में आपको जॉब देगी और फिर बाद में आपको हैप्पीनेस देगी। तो पहले रोओगे आप, फिर आपको जॉब मिलेगी और बाद में आपको हैप्पीनेस आएगी। तो यूरोप में इतना जॉब मिलना इतना इजी भी नहीं है और इतना मुश्किल भी नहीं है, लेकिन आपको step by step method follow करना पड़ेगा। तो ये था Motivation कि आपको हमेशा मोटिवेट रहना है, आपको डीमोटिवेट नहीं रहना है, आपको हमेशा मोटिवेट रहना है और अपने अपने काम के ऊपर फोकस करके उसके अंदर डिटेल्स में रिसर्च एनालिसिस करके उसके ऊपर अगर आपके पास कोई कमियाँ है तो उसको दूर करके उसमें फोकस करके आप उसके अंदर डिटेल में जाके मोटिवेट Motivation के साथ में आप अपना काम करें, आपको अवश्य ही जॉब मिल जाएगी। हमारा छठा लास्ट पॉइंट है High Growth। देखिए, आपको जॉब तो मिल गई, लेकिन हर एक हर एक का मकसद होता है कि हम इसमें आगे कैसे बढ़े। तो देखिए, एक होता है प्रोफेशनल स्किल और एक होता है अनप्रोफेशनल स्किल। तो जो प्रोफेशनल वाले बंदे हैं ना, वो क्या सोचते हैं कि मुझे ये कंपनी में एक हज़ार यूरो मिल रहा है, दो हज़ार मिल रहा है, तो मैं इसको तीन हज़ार में, चार हज़ार में कैसे कन्वर्ट करूँ। तो ये कैसे हो सकता है कि आप अभी जो भी काम कर रहे हो इसमें एक्यूरेसी लाओ, फास्ट लाओ, स्पीड लाओ, एक्यूरेसी लाओ और इतना परफेक्टनेस लाओ कि आप सामने से किसी से पेमेंट मांग सको। अनस्किल वर्कर के पास भी यही अपॉर्चुनिटी है कि आप जो भी काम कर रहे हो उसमें एक्यूरेसी लाओ, फास्ट मूवमेंट लाओ और आप जो भी कर रहे हो उसमें परफेक्टनेस लाओ और आप ऐसी एक मोनोपोली क्रिएट करो कि आपके बिना ये काम कोई और नहीं कर सकता। तो देखिए, अगर आप अपने काम में बहुत ही इंटरेस्ट लेके वो काम सीखोगे, उसमें इम्प्रूवमेंट लाओगे, तो उसके अंदर आपको High Growth मिलने ही वाला है। अगर आपको High Growth मिलेगा तो साथ में आपकी सैलरी भी बढ़ जाएगी। आप सामने से किसी से मांग सकोगे कि भाई मैं ये काम करने के लिए इतना पैसा लूँगा, अगर आपको पसंद है तो रखे, नहीं तो मुझे दूसरी जगह पे भी काम मिल जाएगा। जब आप अपनी क्वालिटी बढ़ाओगे तब आपको पेमेंट ऑटोमेटिकली मिलता जाएगा। तो ये हमारा पॉइंट था कि आपको हमेशा High Growth Approach के साथ ही काम करना है, आपको हमेशा सीखते रहना है, इंप्रूवमेंट करना है, क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, वो सबको एब्जॉर्व करके आपको डे टू डे अपने को एक्टिव रखना है और जैसा समय है उसके साथ में चल के आपको काम करना है। तो ये छह पॉइंट है। अगर आप मेरा ये छह पॉइंट को फॉलो करते हो तो आपको यूरोप में जॉब मिलना फाइनल है। अगर आपको तब भी कोई प्रॉब्लम है, आपको जॉब नहीं मिल रही है, तो अभी तक मैंने यूरोप की सारी कंट्रियों में घूम लिया है और वहां पर जॉब भी किया है, तो आप मेरा कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको बहुत ही इजी सैंपल मेथड से आपको जॉब के लिए हेल्प करूँगा। आपको बहुत सारे लोगों का नंबर भी प्रोवाइड करवाऊँगा जिससे आप उनसे कांटेक्ट करके इजीली आप जॉब पा सकते हो। तो आई होप ये वीडियो आपको बहुत ही इंफॉर्मेटिव लगा होगा। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। अगर आप आपका फ्रेंड या आपके सर्कल में कोई किसी को जॉब नहीं मिल रहा है यूरोप में, तो ये वीडियो भी आप उसे फॉरवर्ड कर सकते हो, जिससे आप उनको Motivation मिल जाएगा और जॉब ढूंढने में भी बहुत ही आसानी रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।